हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome back to the channel once again. I hope आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। और मैं आशा करती हूँ आप सभी लोगों की हरियाली तीज बहुत अच्छे से मनी होगी। And this is me and my friends on the day of Hariyali Teej. तो हरियाली तीज यहाँ पर सैटरडे को थी। सैटरडे को हमारी एक फ्रेंड है मोना, उसने अपने घर पर sunderkand भी रखा था। तो सभी लोग ऑलमोस्ट ग्रीन कलर पहनकर आए थे। तो ये है मेरी फ्रेंड मोना जिसने sunderkand रखा था अपने घर पर। सो, सबसे पहले आप लोगों के साथ कुछ sunderkand की ग्लिम्पसेस शेयर करती हूँ। उसके बाद जो संडे का दिन है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी।
गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। और को पाया बांझन को पुत्र देत निर्धन।
And now it's Sunday morning और जैसे ही मैं उठी तो मैंने देखा बैकयार्ड में एक बनी आया हुआ था, तो मैंने उसकी वीडियो ले ली। एंड जो लोग मेरे को पहले से मेरी वीडियोस को देखते हैं उनको पता होगा कि मैं dholak भी बजाती हूँ। तो फ्रेंड के यहाँ पे जो dholak आप लोगों ने सुनी थी वो मैंने ही बजाई थी।
एंड संडे को डिनर पर मैंने तीन फ्रेंड्स को फैमिली के साथ इनवाइट किया है तो मैं बनाऊँगी खाने में मिक्स वेज छोले। तो छोले मैं एकदम अलग तरीके से बनाऊँगी, नो अनियन नो गार्लिक और टमाटर को हम मिक्सी में डाल के सारे मसाले एक साथ डाल देंगे, साथ में फ्रेश क्रीम डाल देंगे। तो आप इसको एक तरीके से मलाई वाले छोले भी बोल सकते हैं। And not only this I will also share कि कम टाइम में कैसे आप जल्दी सफाई कर सकते हैं, ये भी सब कुछ आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी। आईपी में मैंने 30 मिनट के लिए छोले बॉईल होने के लिए रख दिए हैं और सबसे पहले मैं सफाई कर रही हूँ लॉफ्ट की। वैसे तो यहाँ बहुत ज़्यादा डर्ट और डस्ट नहीं है, बट स्टिल इस बुक शेल्फ पर वीक में जब मैं देखती हूँ तो थोड़ा बहुत ना गंदगी दिखती है लाइक तो इस तरीके की जो ड्राई डस्ट होती है उनको क्लीन करने के लिए मैं क्लोरॉक्स के वेट वाइप्स यूज़ करती हूँ। सो ये है हमारे घर का एक छोटा सा लाइब्रेरी कॉर्नर। तो इसमें ऑलमोस्ट सभी बुक्स मैंने अरेंज कर दी हैं बच्चों की, इवन कुछ बुक्स इसमें बड़े लोगों की भी हैं। तो इसको मैं जब भी टाइम मिलता है वीकली बेसिस पर या पंद्रह दिन में, तो सारी बुक्स तो नहीं हटाती हूँ, लेकिन जो खाली स्पेस में हटा सकती हूँ और जहाँ मुझे डस्ट दिखती है मैं क्लोरॉक्स से इसको साफ़ कर देती हूँ। एंड लॉफ्ट से ही लगा हुआ हमारा गेस्ट रूम है, तो वहाँ पे बस बेड सेट कर दिया है। क्लोरॉक्स से जो सफाई करनी थी वो सफाई कर दी है और मैं अब थोड़ी देर बैठ के पानी पीऊँगी। तो जब मैं ऊपर की सफाई करती हूँ तो अपना कोई पानी, आज तो मैं रूह अफ़ज़ा का पानी बना के लाई हूँ, इस तरीके से ऊपर ही ले आती हूँ और बीच बीच में उसको पीती भी रहती हूँ। एंड you can see इस वाले रूम में कितनी अच्छी धूप आ रही है। ऊपर के दो रूम्स मैंने सेट कर दिए थे, बाकी के दो रूम का मैंने विवेक को बोला आप सेट करना, क्योंकि अगर उनको भी मैं वैक्यूम करती क्लीन करती तो फिर पूजा बहुत लेट हो जाती। तो मैं शावर लेके अब बस पूजा करने के लिए आ गई हूँ। तो ये है हमारा पूजा रूम। तो मैंने आपको अपनी एक वीडियो में बताया था कि पूजा रूम में मैं एक कॉर्नर में प्लांटर लगाने वाली हूँ। तो आप साइड में देखिए ये प्लांटर लगा दिया है, वाइट कलर का है। अभी तो बस मैंने भगवान जी को उठाया है, क्योंकि उठाते ही तो भगवान जी को आज मैं नहीं नहला रही हूँ। तो मैंने सोचा चलो जब तक मैं अपनी माला कर लेती हूँ उसके बाद भगवान जी को मैं नहलाऊंगी। सो, जब मैं सुबह उठी थी तभी मैंने अपने यहाँ पे किचन में छोले बॉईल कर दिए थे। तो 30 मिनट के लिए आईपी में रखे थे, ये अच्छे से बॉईल हो गए हैं एज you can see. और मिक्सर जार में बनाऊंगी अब इसके लिए प्योरी। तो आज मैं छोले बना रही हूँ नो अनियन नो गार्लिक, ताकि मैं इसका भोग भी लगा दूँगी। तो अब मैं ले लूँगी मिक्सर जार में चार टमाटर, और ये जो टमाटर लिए हैं ना इन्हीं के ऊपर हम चार पांच मसाले डाल देंगे। तो मसाले में मैं टमाटरों के ऊपर डाल रही हूँ सूखा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च डालूंगी और साथ में ही हम डालेंगे या तो छोले मसाला या चना मसाला। तो आज मेरे पास चना मसाला अवेलेबल है तो मैं इसमें चना मसाला भी साथ में ही डाल दूंगी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च और अदरक। अगर आपके पास घर की मलाई है तो आप इसमें थोड़ी सी घर की मलाई डाल दीजिएगा, पर यहाँ यूएस में घर की मलाई अवेलेबल नहीं हो पाती तो मैंने इसमें डाली है थोड़ी सी फ्रेश क्रीम। और सभी चीज़ों को हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। हरी मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ पाँच, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और अदरक भी मैं महीन महीन बहुत थोड़ी सी ही इसमें डालूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी। तो ये मलाई वाले छोले की जो प्योरी है ये मिक्सी में बना दी है और अब बस इसको हम पका लेंगे। और मैंने गैस पे चढ़ा दिया है एक बड़ा सा बर्तन और तेल ले लिया था, उसको गर्म कर लिया है और फ्लेम को कर रखा है मीडियम। तेल गर्म हो गया था, उसमें डाला है जीरा और डाली है थोड़ी सी हींग। बाकी के मसाले मैं नहीं डालूँगी क्योंकि सारे मसाले हम टमाटर में डाल चुके हैं। और जो मिक्सी में हमने प्योरी बनाई थी उसको अब हम इसमें ऐड कर देंगे। प्योरी को एक बारी चला देंगे और ढककर इसको हम जब तक पका लेंगे जब तक कि इस प्योरी से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। प्योरी को मैंने ढक दिया है और जब तक प्योरी पकेगी जब तक मैं बाकी के काम कर लूँगी। किचन में फ़ास्ट काम करने का सबसे अच्छे तरीका जो मैं यूज़ली फॉलो करती हूँ कि कोई भी जो कुकिंग होती है ना, जैसे टमाटर की प्योरी का पकना या कुछ इस तरीके के काम हैं जो थोड़ा टाइम लेते हैं, उनको मैं पहले कर देती हूँ। इतने टमाटर की प्योरी पकती रहेगी इतने मैं बाकी के काम निपटा लेती हूँ, जैसे डिश वॉशर के बर्तन लगाना, किचन की सफाई करना, तो दोनों काम हमारे एक साथ हो जाते हैं, कुकिंग भी और क्लीनिंग भी। अगर पहले हम क्लीनिंग करें उसके बाद कुकिंग करेंगे तो उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। On the other side puree से भी ऑयल सेपरेट हो गया है और जो बॉइल्ड छोले में मैंने बड़ी इलायची, छोटी इलायची, थोड़े सा तेज पत्ता डाला था, उनको मैंने सेपरेट एक बोल में निकाल दिया ताकि वो मुंह में ना आए। और जो बॉइल्ड छोले हैं उनको मैंने प्यूरी में ही ऐड कर दिया है। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसको हम करीबन मीडियम फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए और कुक होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक छोले यहाँ पर अच्छे से 15 से 20 मिनट कुक हो रहे हैं, जब तक कि मैं किचन के और भी काम निपटा लूँगी। अच्छा, एक चीज़ और मैं करूँगी, इन छोलों को ना जो पटैटो मैशर होता है उससे थोड़ा सा मैश कर दूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं करूँगी, थोड़ा सा ही करूँगी। इस तरीके से करने से छोले की जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत अच्छी आती है। एक बारी फिर से कवर करके इनको थोड़ी देर और पकने के लिए छोड़ देते हैं। और अब मैं कर रही हूँ अपने किचन के बाकी के काम। सो, मैं जो क्लोरॉक्स का बॉक्स है उसको नीचे ही ले आई थी, तो बस किचन का जो काउंटर टॉप है उसको भी मैं क्लोरॉक्स से ही साफ़ करती हूँ डेली बेसिस पे। क्लोरॉक्स वाइप से सफाई तो अच्छे से हो ही जाती है एंड साथ में ये डिसइनफेक्टिंग भी हैं, तो जो थोड़े बहुत टाइनी टाइनी से जैसे मस्कीटोज़ वगैरह होते हैं उनका भी डर नहीं रहता है किचन में। Not only this, जो किचन के कैबिनेट्स होते हैं उनके जो डोर्स वगैरह होते हैं उनको भी मैं क्लोरॉक्स से ही डेली बेसिस पे तो नहीं, बट हाँ जब भी मौका मिलता है उसे साफ़ कर देती हूँ। डिश वॉशर हो गया, अवन हो गया, माइक्रोवेव हो गया, फ्रिज हो गया, इन इन सबको मैं क्लोरॉक्स से ही साफ़ करती हूँ।
यहाँ पे छोले भी बन के हो गए थे रेडी, उनके ऊपर डाल दिया कसूरी मेथी। एंड ये मलाई वाले no onion no garlic chole बहुत ही टेस्टी बने थे। और साथ में ही मैंने बनाई है मिक्स वेज और रायता भी बनाया था, स्टार्टर भी बनाया था, लेकिन रेसिपी मैंने सिर्फ मलाई वाले छोले की ही आप लोगों के साथ शेयर करी है। भगवान जी के मंदिर की लाइट जला दी है और छोले चावल का मैंने भोग भी लगा दिया है। इसीलिए मैंने पर्पसली छोले बिना अनियन गार्लिक के बनाए थे ताकि एक सब्जी तो ऐसी हो जिसका कि भगवान जी का भोग लग सकेगा। और सभी काम हो गया है, सफाई भी हो गई है। स्टार्टर में मैंने बनाया है फ्रोज़न समोसे, साथ में फ्राइम्स, साथ में भेल। तो सारा काम हो गया है, थोड़ा बस बैठ के रेस्ट करूँगी, उसके बाद आ जाएंगी मेरी फ्रेंड्स। एंड फ्रेंड्स जब आई थी तब मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया और अब रात का टाइम हो गया है संडे का। मैं यहाँ भगवान जी को शयन करा रही हूँ। तो भगवान जी को शयन कराने के लिए सबसे पहले इनका श्रृंगार उतारती हूँ मैं, उसके बाद मैं एक ब्लैंकेट है भगवान जी का उसको उड़ा देती हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को मैं यहीं पे करती हूँ एंड। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.